नमस्कार दोस्तों तो आपको ज़्यादा स्टॉक नहीं चाहिए, दो स्टॉक ऐसे चाहिए स्टॉक मार्केट में जो आपकी किस्मत बदल सकते हैं, और ऐसे दो स्टॉक कौन से हो सकते हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। ऐसे स्टॉक नहीं जो अभी भाग रहे हो, ऐसे स्टॉक जो कि फ्यूचर बना सकते हैं। तो ऐसे स्टॉक के बारे में आज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब वाला बटन और वीडियो को लाइक करके प्लीज शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले देखिए जेन टेक्नोलॉजी जैसे है, अभी अगर मैं कहूँ इसके पीछे लोग भागेंगे क्योंकि ये बहुत तेज भाग रहा है। आपको छः महीने का क्या, पिछले पाँच दिन में चालीस परसेंट से ज़्यादा भागा है। लोग सोचे कि तब ये पी रेशियो इसका इकतीस के राउंड था, अब ये जब डबल हो गया तो इसका पी रेशियो सत्तर के राउंड है। अभी आठ सौ तक भी भाग सकता है, पर ये नहीं है कि आपको करोड़पति बना देगा। अगर ये गिरना शुरू हुआ तो ये गिर भी सकता है, ये ध्यान रखें। रीजन साफ है, इसको ऑर्डर्स मिल रहे हैं मेजर ऑर्डर्स, तो इसलिए ये भाग रहा है अभी। अगर ये ऑर्डर मिलने बंद हुए थोड़े से भी, अगर कुछ प्रॉब्लम हुई तो ये स्टॉक वापस नीचे आएगा। दूसरा सेम ऐसा ही एक स्टॉक है Mazagon the dock ship builder limited, ये भी बहुत तेजी से भाग रहा है पिछले छः महीने से, और सबको लगेगा कि इसका पी रेशियो तो क्या होता है। अब ऐसे स्टॉक चुनिए जो कि इस पी रेशियो से कम हो और इतने भागे ना हो। अगर भागे हुए स्टॉक पे आप पैसा लगाने जाएंगे तो हो सकता है वो डबल कर दे पैसा, बट कभी भी मल्टी बैगर नहीं हो सकते। जैसे कोचिन शिपयार्ड सेम कैटेगरी में लाया करता है लास्ट स्टॉक के, बट छह सौ साठ इसने ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया। गार्डन रीच जैसे बहुत भाग रहा है, इसके पीछे बता दिए। कोचिन शिपयार्ड जैसी कंपनी में भागे जो कि ज़्यादा नहीं भागे हैं अभी तक। अगर आप इन स्टॉक के पीछे भागोगे, जैसे मैसडॉक के पीछे भागोगे इकतीस का पी रेशियो, गार्डन रीच के पीछे भागोगे ये भी इकतीस के अराउंड पी रेशियो, ये पी रेशियो बहुत ज़्यादा हो चुका है, पचास तक जा सकता है, इससे ज़्यादा साठ जाएगा फिर नीचे वही अडानी वाले स्टॉक का हाल हो सकता है। तो ध्यान रखिए, कोचिन शिपयार्ड जैसी कंपनी को स्टडी कीजिए और तभी इन्वेस्ट कीजिए।